प्राचीन भारतीय सेना का वर्गीकरण चार स्तंभों पर किया जाता था, जिन्हें चतुरंग बल कहा जाता था। इन चार स्तंभों में से एक था रथ। रथों का उल्लेख हमें वैदिक काल से ही मिलना प्राप्त हो जाता है, जिससे हम रथों की प्राचीन भारतीय सैन्य विद्या में भूमिका का अनुमान लगा सकते हैं। किंतु प्रश्न यह आता है कि इन अजय रथों का युद्ध में प्रयोग किस प्रकार से होता था। प्रस्तुत वीडियो में हम इसी प्रश्न का उत्तर खोजने का प्रयास करेंगे। इस प्रश्न का उत्तर खोजना इतना सरल नहीं है, क्योंकि विश्व भर के विद्वान इस विषय में भिन्न-भिन्न राय रखते हैं कि न केवल प्राचीन भारत में अपितु प्राचीन विश्व की अन्य सभ्यताओं में रथों का प्रयोग युद्ध में किस प्रकार से होता था। रथों के उपयोग के विषय में किसी तर्कसंगत निष्कर्ष तक पहुंचने के लिए हम एक-एक करके विभिन्न विद्वानों द्वारा दिए गए मतों को समझने का प्रयास करेंगे। रथों के उपयोग को लेकर सबसे प्राचीन मत होमर द्वारा रचित इलियड पर आधारित है। होमर की प्रसिद्ध रचना इलियड प्राचीन ग्रीक की सबसे उत्कृष्ट रचनाओं में से एक है। इस ग्रंथ में हमें रथों का उल्लेख भी मिलता है। इलियड में आई कई कथा के अनुसार युद्ध के समय योद्धा रथों पर चढ़कर युद्ध भूमि तक जाते थे और वहां पहुंचने के उपरांत रथों से उतरकर सभी योद्धा युद्ध में सम्मिलित हो जाते थे। अर्थात इस मत के अनुसार रथों का प्रयोग योद्धाओं को समर भूमि तक ले जाने के लिए ही होता था। द्वितीय मत के अनुसार रथ का प्रयोग निकट जाकर लड़ने के लिए किया जाता था, अर्थात एक रथ शत्रु सेना के रथ के निकट जाकर या शत्रु सेना के पैदल सैनिकों के निकट जाकर लड़ता था। और इस मत के अनुसार जो रथ पर आरूढ़ योद्धा होता था उसका मुख्य अस्त्र भाला होता था। इस मत में रथों का प्रयोग जिस प्रकार से बताया गया है, मध्यकाल में घुड़सवार सेना का प्रयोग इसी प्रकार से होता था। मध्यकाल में घुड़सवार सैनिक शत्रु सेना के निकट जाकर भाले से लड़ते थे। प्राचीन समय में यदि हम इस मत को माने तो रथों का प्रयोग भी इसी प्रकार से होता था। यदि हम इस मत का विश्लेषण करें तो हमें इस मत में कुछ समस्याएं दिखती हैं, जैसे कि यदि रथ समीप आकर लड़ेंगे तो रथों का एक बहुत बड़ा भाग असुरक्षित होता है, पहिए, घोड़े, सारथी आदि। ऐसी स्थिति में यदि रथ शत्रु सेना के निकट आकर लड़ेंगे तो संभव है कि शत्रु इन असुरक्षित अंगों पर प्रहार करेगा और यदि इनमें से कोई एक अंग निष्क्रिय हुआ, जैसे कि यदि पहिया क्षतिग्रस्त हुआ, अथवा यदि घोड़े को कोई भीषण आघात पहुँचा तो रथ किसी काम का नहीं रह जाएगा। इसलिए यदि रथ निकट होकर लड़ते हैं तो रथ के लिए अधिक संकट है। यह हुई पहली समस्या। निकट होकर लड़ने में द्वितीय दोष है कि रथ का एक ही स्थान पर अस्थायी हो जाना। हम जानते हैं कि युद्ध भूमि में रथों की विशेषता यही है कि वह युद्ध भूमि में शीघ्रता से एक स्थान से दूसरी स्थान पर जाकर शत्रु पर आक्रमण करने में समर्थ होते हैं। अर्थात रथों की गतिशीलता ही उनकी प्रमुख शक्ति है। किंतु यदि दो रथ एक दूसरे के निकट आकर लड़ेंगे तो वह अपनी इस गतिशीलता का लाभ नहीं उठा सकेंगे। इन दो दोषों के कारण ही रथों के एक दूसरे के निकट आकर लड़ने का जो यह पूरा मत है, वह अधिक विश्वसनीय नहीं जान पड़ता। तृतीय मत के अनुसार प्राचीन युद्धों में रथ धनुर्धारियों को एक उचित स्थान देते थे, जहाँ से खड़े होकर वह शत्रु सेना पर बाण वर्षा करने में सक्षम थे। रथ तीव्र गति में चलते थे और उस पर खड़ा धनुर्धारी शीघ्रता से पूरी युद्ध भूमि में एक स्थान से दूसरी स्थान पर जाकर बाण वर्षा कर शत्रुओं को आतंकित करने में सक्षम था। प्रारंभिक काल में रथों पर एक ही धनुर्धारी विद्यमान होता था, किंतु बाद के काल में रथों पर एक से अधिक धनुर्धारी विद्यमान होते थे। रथों के गतिशील होने के कारण धनुर्धारी शीघ्रता से शत्रु दल पर बाण वर्षा कर सकते थे और साथ ही साथ शत्रु से उचित दूरी पर होने के कारण यह धनुर्धारी अपनी सुरक्षा भी सुनिश्चित कर सकते थे। विद्वानों के यदि हम चौथे मत का वर्णन करें तो इस मत के अनुसार प्राचीन युद्धों में रथों का प्रयोग शत्रु सेना की व्यूह रचना को तोड़ने के लिए होता था। इस मत के अनुसार रथ शत्रु दल के पैदल सैनिकों द्वारा बनाई गई व्यूह रचना पर तीव्र गति से आक्रमण करते थे और इस अप्रत्याशित आक्रमण के कारण पैदल सैनिकों की यह व्यूह रचना टूट जाती थी और शत्रु दल की सेना को पराजय का सामना करना पड़ता था। परंतु इस मत में भी कुछ दोष व्याप्त हैं। विद्वानों के अनुसार यदि युद्ध के आरंभ में ही इस प्रकार की नीति का प्रयोग किया जाएगा तो पैदल सैनिकों की तुलना में रथों को ही हानि पहुँचने की संभावना अधिक होगी। विद्वान यह मानते हैं कि इस प्रकार की नीति का प्रयोग तब किया जाता था जब पैदल सैनिकों की व्यूह रचना टूटने की सीमा पर पहुँच गई हो। ऐसी स्थिति में रथ अपने प्रचंड वेग से शत्रु सेना पर आक्रमण करते थे और शत्रु सेना की बची कुची व्यूह रचना इस प्रचंड वेग के आक्रमण के कारण धाराशाही हो जाती थी। परंतु विद्वान यह मानते हैं कि इस प्रकार की युद्ध नीति का प्रयोग सदैव नहीं होता था।
यह युद्ध नीति केवल तभी प्रयोग में लाई जाती थी जब शत्रु सेना की व्यूह रचना का टूटना तय हो। यदि हम प्राचीन भारतीय युद्ध के संदर्भ में बात करें तो विद्वानों द्वारा दिया गया तीसरा मत ही तर्कसंगत जान पड़ता है। इस मत के अनुसार रथों का प्रयोग शत्रु सेना पर बाण वर्षा करने के लिए किया जाता था। वैदिक साहित्य में उल्लेखित है कि रथों पर आरूढ़ योद्धा का मुख्य अस्त्र धनुष होता था। इससे यह प्रमाणित होता है कि प्राचीन भारतीय युद्धों में रथों का प्रयोग शत्रु सेना पर गति से बाण वर्षा करने के लिए होता था। यदि हम दूसरे उदाहरण की बात करें तो वह सिकंदर एवं पोरस के बीच हुआ झेलम युद्ध है। पश्चिमी स्रोतों के अनुसार जिन रथों का प्रयोग पोरस द्वारा इस युद्ध में किया गया था, उनमें छह योद्धा विद्यमान थे। दो योद्धा ढाल पकड़े हुए थे, दो धनुर्धारी थे, एक सारथी था और एक निकट आ रहे सैनिकों से लड़ने के लिए विद्यमान था। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि पोरस की सेना के जो रथ थे, उनका भी मुख्य कार्य शत्रु सेना पर धनुर्वर्षा करना था। रथ पर जो ढाल लिए हुए दो सैनिक थे, वह इन धनुर्धारियों की सुरक्षा के लिए थे। वहीं पांचवें योद्धा का कार्य था निकट आ गए शत्रु को निरस्त करना। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि पोरस द्वारा रथों का प्रयोग इस झेलम युद्ध में किस प्रकार से किया गया था। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि रथ अधिक शक्तिशाली तब बन जाते थे जब वह पैदल सेना के साथ-साथ चले या उनके समर्थन में चले। अब आप यह वीडियो देखें जिसमें मैंने बताया है कि प्राचीन भारतीय सेना का भाग रथ कैसे बने। यदि आपको यह चैनल अच्छा लगा तो कृपया करके सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।